जिन महलाओं के बेस्ट पहुत जड़ा चोटे हैं दीले हैं या फिर लटके हुए हैं जो महलाओं अपने बेस्ट को लेकर पहुत जड़ा परिशान हैं तो आज की मेरी वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली हैं क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा पैतरीन करेली उपाय लेकर आई हूँ जिस उपाय को इस्तिमाल करके आप अपने चोटे टीले और अविकिशित पैस्ट को बहुत जड़ा टाइट हैवी और साई शेप में ला सकते हैं दोस्तों जो मैं आपको नु उसके को बेखकर होकर बड़ी आसानी से इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों वीडियो शूरू करने से पहले आप लोगों से चोटिसीसे रेक्व办 कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आज हमारे चलने को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें आपको लाइक करना फ्री है लेकिन आपकी लाइक करने से मुझे काफी दा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए अच्छा-च्छा काम करने का तो दोस्तों इस मुझे को बनाने के लिए जो हमें सबसे पहली चीछ वो है सरसो का तेल मतलब मस्टरड ओयल आपको एक खाली बावल लेना है और आपको इस बावल में एक चमच करीब सरसो का तेल एड़ कर लेना है दोस्तों मैं यहाँ पर एक से दो बार का नुसका बना रही हूँ आप जितना नुसका बनाना चाहते हैं आप उसके कोडिंग सरसो का तेल एड़ कर सकते हैं और जो हमें दूसरी चीक जो पढ़ने वाली है वो है इवियोन कैप्सूल जो कि आपको मार्किट में बड़ी आसानी से मिल जाएगा दोस्तो इवियोन कैप्सूल के अंदर कुछ ऐसे विटाइमिन्स, मिलरस और कुछ ऐसे तत्तो होती हैं जो आपकी स्कीन टाइटनिंग और टाइटनिंग का काम करती है तो आपको एक इवियोन कैप्सूल लेना है और उसको आपको इसमें निकाल देना है इस तरीके से और इसके बाद जो हमें 30 चीक पढ़ने वाली है के फूग है कैस्टरड और गॉल को दोस्तों टयस्टरड रोल हमारी स्कीन लिए बहुत यई anarchा होता है इसका इसली आझकश मचक Анजी से आपको अछी करिके से mix कर देना है इस तरीके से दोस्तो इस नुस्के की सक्से अच्छी बात यह है आप इस नुस्के को बना कर रख सकते हैं आप इस नुस्के को एक महीने तक बना कर त्यार करके भी रख सकते हैं अब मैं बताती हूँ आपको इस नुस्खे का इस्तिमाल कैसे करना है तो फ्रेंड्स आपको इस नुस्खे को कुछ इस तरीके से लेना है इस तरीके से और इससे आपको अपने बैस्ट पे नीचे से ऊपर की और हलकी हलकीास से मसास करनी हैं मसास आपको नीचे से ऊपर की और करनी हैं विश्वास मानिए दोस्तों अगर आप इस नुस्के को मासाथ दन इस्तिमाल कर लेते हैं तो आप अपने चोटे डीले और लटके हुई ब्रैश्ट को भी पहुत जड़ा टाइट हैवी और श्राइश शेप में ला सकते हैं दोस्तों इस नुस्के का इस्तिमाल आप को सूने से पहले करना है तो फ्रेंड्स आप इस नुस्के का एक बार चुरू ट्राइए करें और इसकी जो फीड़बेक हैं उसे कॉमेंट्स की दोरा में सच चुरू शेयर करें वीडियो है फूल लगता है तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड चैनल को सस्क्राइब कर ल अ minha वीडियो को सच यह दो कि अदीट च्या का लुट में सच बास्या थेयर को अगदियो में सब już कि पर शेयर करें इस करेंड लुटरू है तो मुरू करें वी दिले सकतिक रहते हैं Ăना है वीडियो है यू झाहल कर बास्क TL बास्तों हैं वीडीोहर की बास्की जाई फ